अगर आप आध्यात्मिक जर्णी पर हैं आप आध्यात्मिक यात्रा पर हैं और ये संकेत आपको मिल रहे हैं तो आपको आमन्सान नहीं हैं बहुत special है आप उस परंपिता परमात्मा की special creation है तब ही आप मेरे वीडियो देख रहे हैं और सुन रहे हैं तो बात करते हैं sign number one की अगर आपके मन से कुछ भी खो देने का भै चला गया है आपके मन से सब कुछ खो देने का भै चला गया है आपके भीतर से डर चला गया है आपके भीतर से सब भी negative emotions जो हैं वो रफा दफा हो गए हैं negativity के लिए आपके भीतर अब कोई स्थान नहीं है बहुत बड़ा sign है कि परमात्मा आपसे कुछ special करवाना चाहते है sign number two अगर आप अकेले बहुत खुश रहते हैं बहुत आनंद में रहते हैं अपनी ही मस्ती में मस्त रहते हैं बहुत पीस में रहते हैं बहुत बड़ा sign है इश्वर आपको को special करवाना चाहते हैं आपसे sign number three आपको परमात्मा के नाम ध्यान में इश्वर की भक्ती में आनंद आने लगा है आपका मन करता है कि मैं 24 घंटे भचन कीरतन सुनते रहूं अकेले ही भगवान का नाम लेकर आप मस्त रहते हैं आप अनंद में रहते हैं आप परमानंद में चले जाते हैं तो ये भी बहुत बड़ा संगेत है कि परमात्मा आपसे कुछ स्पेशल करवाना चाहते हैं. Sign No.4 आपका ध्यान लगाने का मन करता है. आपका मैंन करता है अपने आप ध्यान लगाने का और ध्यान लगाते ही आपके मस्तक पर आपको अपनी चेतना की दर्शन होते हैं और उस चेतना को आप परम्पिता परमात्मा आपकी चेतना परम्पिता परमात्मा से जुड़ जाती है और आप ऐसा महसूस करते हैं कि परमात्मा की किर्णे आपके पूरे शरीर परगेद रही है और आपकी चेतना को और निर्मल और पावन बना रही है आखे बन करते हैं अगर इस तरीके का द्रिश्या आपकी आखों के सामने आता है तो ये भी बहुत बड़ा संगीत है कि परमात्मा आपसे कुछ स्पेशल करना चाहते हैं साइन नमबर फाइफ आपके चेहरे का नोर बढ़ता चला जा रहा है आपके चेहरे की काया पलटती चली जा रही है आपका नोर बढ़ता चला जा रहा है बहुत बड़ा संगीत है परमात्मा आपसे कुछ स्पेशल करवाना चाहते हैं साइन नम्बर सिक्स आपको अकेले रहना इतना पसंद है ना कि आप भीड़ का हिस्सा अन्ना पसंद बिल्कुल भी नहीं करते हैं बहुत बड़ा साइन है पर मातमा आप से कुछ स्पेशल करवाना चाहते हैं साइन नम्बर सेवन आप ज्यान को प्राप्त करना चाहते हैं आप जितना चाहें आपका मन करता है कि मैं बेवज़े अपना एक सेकिंड भी ना खराब करो आपको अपने एक एक सेकिंड का मुल्य पता है आप बेवज़े अपने समय को बरबाद नहीं करते हैं आपको अपने समय की value करनी आ गए है, समय कितना कीमती है, उसका मूल्य आपको समझ आ गया है, अपना एक एक पल आप अपने जीवन में आगे भड़ने की ओर लगाते हैं, तो यह बहुत बड़ा संकीत है, पर मात्मा आपसे को special करवाना चाहते हैं, अगे दिया सारी चीज़ आपकी चेतना विकाश, शील है, पर मात्मा से आप जोड रहे हैं, और आप जब तक इस धरापर होंगे, को special करने के लिए आप आए हैं, और जब आप अपना शरीर छोड़ेंगे, आपका शरीर छोड़ने के बाद भी आपका नाम होगा, जिश्वर आपसे कुछ ऐसा करव आपको याद रखेंगे, कि जब आप अपने शरीर को भी त्याग दोगे ना, तो लोग आपको याद रखेंगे, और कोई एक इनसान नहीं, दुनिया के बहुत से लोग आपको याद रखेंगे, कुछ पर मात्मा आपसे इस प्रकास से special करवाना चाहते हैं, थैंक्स पर व